सुप्रीम कोर्ट ने एक महत्वपूर्ण निर्णय दिया है। मामला Two Finger Test के बैन किए जाने से संबंधित है। ये जो फैसला दिया गया था, इसकी बेंच में Justice D Y Chandrachud और Justice Hima Kohli की बेंच थी। और इसमें जो बेंच है, उसने कहा है, पार्टिंग रिमार्क में कहा है कि जो Two Finger Test है, ये गलत है और ये नहीं किया जाना चाहिए, ये अनसाइंटिफिक है और गलत धारणाओं पर आधारित है। इससे कोई भी ऐसी बात नहीं निकलती है जिससे कि जो ट्रायल है उसमें कोई सहायता हो सके। एक तरह से विक्टिम को रीविक्टिमाइज करने की का काम भी करता है, तो इसलिए ये नहीं किया जाना चाहिए। इसके संबंध में केंद्र सरकार और राज्य सरकार को डायरेक्शंस दी हैं कि किस तरह से इसके बारे में health professionals के बारे में के बीच और doctors के बीच जो है इसके बारे में अवेयरनेस बढ़ाई जाए कि ये नहीं करना है। और उसके और जो होम डिपार्टमेंट है, यानी कि डीजीपी जो police है हर स्टेट में, वो अपने डिपार्टमेंट में इस बारे में जो अवेयरनेस फैलाए और जो व्यक्ति इसके बाद भी Two Finger Test करता है तो उसके खिलाफ मिसकंडक्ट की कार्रवाई की जाए। ये कोर्ट ने इसलिए भी कहा है कि क्योंकि कोर्ट ने 2013 में Lillu alias Rajesh versus state of Haryana का केस था 2013 का, उसमें कहा था कि जो Two Finger Test है ये right to privacy को वायलेट करता है और ये नहीं किया जाना चाहिए। उसके बावजूद भी Two Finger Test होते रहे हैं। हालांकि बहुत से जो केसेस में बार बार Two Finger Test की बात आती है वो ऐसे केसेस भी हैं जो 2013 से पहले के केसेस हैं, यानी कि 2013 में सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि ये जो right to privacy को वायलेट करता है, फंडामेंटल राइट को वायलेट करता है, जो विक्टिम है यानी कि वुमेन है उसकी डिग्निटी को एक तरह से वायलेट करता है। तो जो मामले हैं वो पुराने हैं, लेकिन उसके बावजूद नए केसेस में भी यदा कदा या कहीं कहीं पर ऐसा होता है। इसलिए सुप्रीम कोर्ट को ये बात कहनी पड़ी क्योंकि पिछले एक साल में दो हाई कोर्ट्स में, यानी कि मद्रास हाई कोर्ट ने जो है इस मामले में कहा कि एक मामला था, उसमें कहा कि आगे से मद्रास में, यानी कि जो मद्रास हाई कोर्ट का जुरिस्डिक्शन है पूरा तमिलनाडु वो पांडिचेरी, वहां पर जो है Two Finger Test नहीं होना चाहिए, बैन किया। और दूसरी तरफ जो है गुजरात हाई कोर्ट में भी एक केस में जो है गुजरात हाई कोर्ट ने इस Two Finger Test के बारे में कहा कि ये गलत है। तो ये जब मामले बार बार आ रहे थे तो सुप्रीम कोर्ट ने पार्टिंग रिमार्क में ये सब डायरेक्शंस दी हैं और ये अब पूरे देश पर अप्लाई होंगी और Two Finger Test अब आगे नहीं होगा। मामला जो था वो झारखंड का था, झारखंड के देवघर का जो केस टाइटल है वो है state of Jharkhand versus Shailendra Kumar Rai versus Shailendra Kumar Rai alias Pandav Rai, यानी कि जो अक्यूज्ड है उसको शैलेंद्र राय कह दीजिए, पांडव राय कह दीजिए। तो यहाँ पर जो अपील में सुप्रीम कोर्ट में जो है झारखंड सरकार आई थी अक्यूज्ड के खिलाफ। मामला जो है झार जो देवघर का है, देवघर में जो फास्ट ट्रैक कोर्ट था उसमें इसका ट्रायल हुआ और ट्रायल के बाद जो अक्यूज्ड है उसको कन्विक्ट किया गया, उसको उम्र कैद की तो सजा दी गई मर्डर के मामले में और उसके अलावा 10 साल की सजा जो रेप के मामले में दी गई। हाई कोर्ट में पहुँचे तो हाई कोर्ट ने एक्विट कर दिया, तो उसके खिलाफ जो है झारखंड सरकार सुप्रीम कोर्ट पहुँची। ये तो है छोटे में। अब थोड़ा इसमें इस केस की अगर पर्टिकुलर केस के फैक्ट की बात करें तो इसमें जो पीड़िता थी वो अपने घर पर थी और जो अक्यूज्ड है उसके घर में घुस गया। घर में घुसने के बाद उसने उसका रेप किया। रेप करने के बाद जब वो चिल्ला रही थी तो उस पर जो अक्यूज्ड ने किरोसिन ऑयल डाल करके उस पर आग लगा दी। तो जो पीड़िता जब चिल्लाई तो उसके चलते उसकी <clears throat> माँ और उसके दादा वहाँ पर पहुँचे, लेकिन जब तक वो पहुँचे ये जो अक्यूज था वहाँ से भाग गया। एक व्यक्ति गाँव का भी पहुँचा जो विटनेस के रूप में बाद में केस में जुड़ा। तो ये लोग जो है पीड़िता को हॉस्पिटल लेकर के गए। हॉस्पिटल में <clears throat> पीड़िता की स्टेटमेंट ली गई। पीड़िता ने बताया कि उसका रेप हुआ, रेप के बाद उस पर कैसे किरोसिन ऑयल डाल करके आग लगा दी। उसके बाद में उस जो पीड़िता की जो ट्रीटमेंट हुई, ट्रीटमेंट होने के बाद हुआ एक तकरीबन जो है 20-25 दिन बाद पीड़िता की मौत हो गई। जब पोस्टमार्टम हुआ तो पोस्टमार्टम में ये कहा गया कि उसकी जो मौत है सेप्टिसीमिया से हुई है। सेप्टिसीमिया यानी कि जलने के चलते जो इन्फेक्शन होता है उसके चलते उस पीड़िता की मौत हुई थी। जब शुरुआती दौर में महिला को एडमिट कराया गया था तो उस समय भी उसकी जो है जो मेडिकल बोर्ड बना था उसने जो है एग्जामिन किया, तो उसमें जो डॉक्टर थे, एक डॉक्टर ने जो जनरल एग्जामिनेशन किया था, एक जो डॉक्टर था जब वो स्टेटमेंट दे रही थी वो वहाँ थे, उसकी स्टेटमेंट है। इसके अलावा जो एक जो डॉक्टर थी जिसने Two Finger Test और उसके बारे में कुछ कहा, तो उस पर्टिकुलर चीज के चलते सुप्रीम कोर्ट ने इस केस में पार्टिंग रिमार्क्स में ये सब बातें कही। इस केस में हुआ क्या कि जब ट्रायल चल रहा था तो ट्रायल में जो लड़की के माता और दादा वो होस्टाइल हो गए, यानी कि जो <clears throat> प्रोसिक्यूशन केवल सरकार और जो दूसरे एविडेंसेस डिक्लेरेशन है वो ही थी, जो लड़की की माता थी, लड़की के दादा थे या और विटनेस थे वो होस्टाइल हो गए। तो उसके चलते जो ओवरऑल सिचुएशन ये हुई कि जो सेशन कोर्ट था, सेशन कोर्ट ने डाइंग डिक्लेरेशन को बेस मानते हुए और जो बाकी जो सपोर्टिंग एविडेंस थी उन सबको मानते हुए जो अक्यूज था उसको कन्विक्ट किया। हाई कोर्ट हाई कोर्ट में जब पहुँचे तो हाई कोर्ट ने एक्विटल इसलिए दे दिया कि हाई कोर्ट ने मोतीराम के केस पर जो डाइंग डिक्लेरेशन उसको ना मानते हुए जो स्टेटमेंट पीड़िता ने दी थी और दूसरी बातें भी कि परिवार के लोग होस्टाइल हो गए हैं, ये सब बातें करते हुए उसे एक्विटल दे दिया, यानी कि उसको बरी कर दिया उधर से। झारखंड सरकार इसके खिलाफ सुप्रीम कोर्ट में आई और सुप्रीम कोर्ट ने माना कि जो डाइंग डिक्लेरेशन थी वो सही थी, वो डाइंग डिक्लेरेशन है, रिलीवेंट है, और उसमें जो और बातें थी वो जो जैसे हाई कोर्ट ने जिस केस पर रिलाई किया था वो मिसप्लेस्ड रिलायंस है, वो सही रिलायंस नहीं है। और कोर्ट ने इस केस में स्पेसिफिकली डाइंग डिक्लेरेशन के बारे में, डायरेक्ट एविडेंस के बारे में काफ़ी कुछ कहा है, लेकिन सबसे जो महत्वपूर्ण कहा है वो कहा है Two Finger Test के बारे में कि ये महिलाओं की जो डिग्निटी है उस पर आघात पहुंचाता है, ये नहीं किया जाना चाहिए और इसके लिए पूरे देश में जो है अब डायरेक्शंस दी गई हैं। केंद्र सरकार, राज्य सरकार इसके बारे में अवेयरनेस जो है मेडिकल प्रोफेशनल्स के बीच में पहुंचाएगी और जो यूनियन हेल्थ मिनिस्ट्री है, पब्लिक हेल्थ डिपार्टमेंट है, जो home department, state home department है, उन सबको डायरेक्शंस दी गई हैं कि वो इसके बारे में इसकी जो ये जो जो डायरेक्शंस दी गई हैं उसको वाइडली सर्कुलेट करें और इम्प्लीमेंट करें। नमस्कार, धन्यवाद।